आज हम achari bharwa baingan बनाएंगे। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। जब आपको कुछ चटपटी मसालेदार सब्जी खाना हो और आपको baingan खाना पसंद है तो आप एक बार इस तरह से achari bharwa baingan को ट्राई कीजिएगा। आपको ये achari bharwa baingan की सब्जी ज़रूर पसंद आएगी। Hello everyone, neelam's kitchen food में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए मज़ेदार रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। achari bharwa baingan बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए गरम पैन में हम एक चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे, एक चम्मच डालेंगे सौंफ, आधा चम्मच डालेंगे जीरा, दस बारह काली मिर्च डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच डालेंगे मेथी दाना, आधा चम्मच डालेंगे काली सरसों और दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को लो टू मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए भूनेंगे। इस तरह से मसालों को भूनकर जब ये सब्ज़ी बनाते हैं तो सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है और मसालों में भी मॉइस्चर नहीं रहता। आप जब भी कोई भी bharwa सब्जी बनाएं और मसालों को इस तरह से भूनकर डालेंगे तो सब्जी का टेस्ट बिल्कुल अलग लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि मसालों का कलर चेंज हो गया है और ये बहुत अच्छे से भुन गए हैं। हमने इन्हें लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है। ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देंगे ताकि ये हल्के से ठंडे हो जाएं और जब ये हल्के से ठंडे हो जाएंगे तब हम इन्हें मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। तो ये मसाले हल्के से ठंडे हो गए हैं। अब मैं इन्हें मिक्सी के जार में डाल देती हूँ। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इन्हें पीस लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें इनको दरदरा पीस लेना है। मसाले को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच दरदरी कुटी हुई पीली सरसों डालेंगे, एक छोटा चम्मच डालेंगे गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच दरदरी कुटी हुई बड़ी इलायची डालेंगे। बड़ी इलायची के सीड्स निकालकर मैंने इन्हें दरदरा पीस लिया है। एक छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच डालेंगे काला नमक, आधा छोटा चम्मच डालेंगे हींग। हींग ज़रूर डालिएगा, इससे सब्जी में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। आधा छोटा चम्मच डालेंगे कलौंजी, इसे मगरेला भी बोलते हैं। एक छोटा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे सब्जी में बहुत बढ़िया कलर आएगा। दो छोटा चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर। इस सब्जी में अमचूर पाउडर थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है क्योंकि इस सब्जी में खटास थोड़ी ज़्यादा हो तभी ये सब्जी टेस्टी लगती है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि हमने इसमें काला नमक भी डाला है। सभी मसालों को अच्छे से मिला देंगे।
इस तरह से ये मसाला बनाकर आप काफ़ी दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी आपको ये सब्ज़ी बनाना हो तो आप ये सब्ज़ी फटाफट से बना सकते हैं। तो ये हमारा मसाला बनकर तैयार हो गया है। इस स्टेज पर आप एक बार टेस्ट करके देख लीजिएगा। अगर आपको इसमें खटाई या फिर नमक कम लगे तो आप और डाल दीजिएगा। इस तरह से आप कोई भी कांच की शीशी ले लीजिए और ये मसाला भर कर रख दीजिए। जब आपको ये मसाला स्टोर करके रखना हो तब आप इस तरह से किसी भी शीशी में भर कर रख दीजिए। इससे क्या होगा कि जब आप सब्ज़ी बनाएंगे तो आपका काम थोड़ा सा कम हो जाएगा। मैं ये सब्ज़ी अभी बना रही हूँ तो वापस से इसे बाउल में डाल देती हूँ। इस मसाले से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। दो छोटा चम्मच डालेंगे सरसों का तेल और इसे अच्छे से मिला देंगे। तेल डालने से क्या होगा कि जब हम baingan के अंदर ये मसाला फिल करेंगे तो ये आसानी से फिल हो जाएगा, क्योंकि तेल डालने से हल्का सा बाइंड होने लगेगा। तो हमने मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर मैंने 500 ग्राम छोटे साइज़ के बैंगनी वाले baingan लिए हैं। baingan को मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद सूखे कपड़े से पोंछ लिया है। ये सब्जी बनाने के लिए आप इसी तरह से छोटे-छोटे baingan लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अब हम baingan को इस तरह से काटेंगे, दो कट लगाएंगे इस तरह से। हमें पूरा baingan नहीं काटना है और डंठल को भी नहीं काटना है। ये देखिए इस तरह से हमें baingan को काट लेना है। और एक बार baingan को आप इस तरह से चेक कर लीजिए। कभी-कभी baingan में कीड़े निकल आते हैं तो आप इसे ज़रूर चेक कर लीजिए। अब हम इसमें मसाला फिल करेंगे जो हमने अभी बना कर रखा है। चम्मच की हेल्प से मसाले को baingan के अंदर अच्छे से फिल कर देंगे। इस तरह से हल्का सा दबा दीजिए ताकि नीचे तक मसाला अच्छे से भर जाए। मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते तो जो भी कुकिंग ऑयल खाते हों उससे ये सब्ज़ी बना सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल से ये सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये देखिए हमने baingan में मसाला फिल कर दिया है। ये देखिए इसी तरह से हमें सारे baingan के अंदर मसाला फिल कर लेना है। तो हम क्या करेंगे, baingan को तुरंत काटेंगे और मसाला फिल करते जाएंगे। इससे क्या होगा कि हमारे baingan काले नहीं पड़ेंगे, क्योंकि baingan काटने के बाद हल्के से काले पड़ने लगते हैं। तो आप baingan को काटते जाइए और मसाले को फिल करते जाइए। ये देखिए हमने सारे baingan के अंदर मसाला फिल कर लिया है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने पैन गरम होने के लिए रख दिया है। गरम पैन में हम एक बड़ा चम्मच के लगभग सरसों का तेल डालेंगे। इस सब्जी को बनाने में तेल थोड़ा ज़्यादा ही लगता है। तेल को अच्छे से गरम होने दीजिए। तेल अच्छे से गरम हो गया है तो इस तरह से वन बाई वन baingan पैन में रख देंगे और यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो रखिएगा।
तो मैंने सारे बैगन रख दिए हैं। अब हम बैगन के ऊपर थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे ताकि हमारे जो बैगन हैं फीके ना लगें। थोड़ा सा नमक डालिएगा। अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए पकाएंगे। बीच बीच में बैगन को पलटते रहिएगा। अभी मैंने तीन मिनट बैगन को पका लिया है। अब हम बैगन को पलट देते हैं ताकि बैगन दूसरे साइड से भी अच्छे से पक जाएं। जब एक साइड से हल्के से पक जाएं तब इन्हें पलट दीजिएगा और गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। इन्हें लो फ्लेम पर ही पकाइएगा। अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो बैगन अच्छे से नहीं पकेंगे और ये बैगन जल भी सकते हैं। दस बारह मिनट में ये बैगन अच्छे से पक जाते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि इन्हें बीच बीच में चलाते रहना है हर दो से तीन मिनट में। तो मैंने बैगन को तकरीबन बारह मिनट पका लिया है और ये बैगन अच्छे से पक गए हैं। बीच बीच में मैंने बैगन को दो तीन बार चला दिया था। तो आप देख सकते हैं कि ये बैगन बहुत अच्छे से पक गए हैं। आप एक बार इस तरह से चेक कर लीजिएगा। अगर बैगन कच्चे हैं तो थोड़ी देर और पका लीजिएगा। ये छोटे साइज़ के बैगन हैं तो ये बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इन्हें कवर करके दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे ताकि इनके अंदर मसाला अच्छे से सेट हो जाए। तीन मिनट बाद हम कवर को हटा देंगे। वाह, बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। तो ये हमारे बहुत टेस्टी मसालेदार चटपटे achari bharwa baingan बनकर तैयार हैं। आप इन्हें रोटी, पूड़ी, पराठा, नान किसी के भी साथ खाइए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ये achari bharwa baingan कैसे लगे। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.